महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नवनियुक्त अध्यक्ष नाना पटोले आज सुबह दिल्ली से nagpur आए। अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार शहर में पधारे हैं। nagpur आते ही पटोले इन्होंने शहर के प्रसिद्ध गणेश टेकड़ी और बड़ा ताजबाग के दरबार में चादर चढ़ाकर बाबा के दर्शन लिए हैं। इस समय हमारी संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने नाना पटोले जी से बातचीत की है। आइए डालते हैं एक नजर, क्या कहा महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नवनियुक्त अध्यक्ष नाना पटोले इन्होंने।
कांग्रेस प्रदेश के जो अध्यक्ष नवनिर्वाचित अध्यक्ष नाना पटोले हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं कि आ, सबसे पहले हम आपको अभिनंदन देना चाहते हैं और क्या बताओगे क्या महाराष्ट्र के लिए खास तौर पर विदर्भ में कांग्रेसियों के लिए क्या एजेंडा लेकर आने वाले हो?
देखो कि आपने देखा होगा कि सुबह हम जब nagpur आए, जब हम ये ताज बाबा के भूमि पर और दीक्षा भूमि के भूमि पर हमने कदम रखा, तो बड़े तादाद में लोग स्वयं पूर्ति से मेरे स्वागत के लिए नहीं, मेरे नेतृत्व में भाजपा की जो नरेंद्र मोदी की जो सरकार है, जो हुकुम शाह की तरह जारी है, इस देश का लोकतंत्र समाप्त करने जा रही है, इस देश के किसान को ख़त्म करना चाहती है, इस देश के गरीबों को बर्बाद करना चाहती है, और मुट्ठी भर लोगों के लिए जो लोकतंत्र का यूज़ कर कर नरेंद्र मोदी की सरकार, भाजपा की सरकार, उसको लोकतंत्र के इस व्यवस्था के माध्यम से उस सरकार को सत्ता के बाहर करना, यही मकसद जनता का है और कांग्रेस का भी है।
बिल्कुल, अभी जो है हाल ही में महानगर पालिका nagpur के जो चुनाव आने वाले हैं उसके लिए क्या एजेंडा, क्या रणनीति बनाने वाले हो? क्योंकि खास कांग्रेस मतलब कांग्रेस को नव संजीवनी देने के लिए आपको यहाँ मतलब चुना गया ऐसा भी कहा जा रहा है और साथ ही में ऊर्जा मंत्री बनने के भी चांसेस है, ऐसा कई खबरें चल, चल, चल रही है, क्या बताओगे इसमें कितना तथ्य है?
देखो, nagpur महानगर पालिका इस बार कांग्रेस बहुमत से जीतेंगी। यहाँ के लोगों को जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्वों ने जो इतने साल में इस nagpur की जनता को परेशान किया, उनके जेब लूटे गए, विकास के मोहजाल में फंसाकर nagpur की जनता को कर्जे में डुबाने का और उनके जेब से पैसे निकालने का पाप भारतीय जनता पार्टी ने nagpur शहर में किया है। और nagpur की जनता जानती है, फिर पीने का पानी हो, बिजली हो, रास्ते हो, उसमें हुआ भ्रष्टाचार सबको पता है, कचरे में हो, गंदगी साफ करने में भी गंदगी इन लोगों ने की है, ये nagpur की जनता जानती है। और मुझे लगता है कि, और हम आरोप नहीं कर रहे, ये वास्तविकता है जो उसके पेपर हमारे पास है और लोगों को भी ये पता है। और इसलिए nagpur की महानगर पालिका का इलेक्शन nagpur की जनता कांग्रेस के आ, आ, तरफ झुकाव रहेगा और कांग्रेस का ही परचम तिरंगा nagpur महानगर पालिका में फहरेगा।
बिल्कुल, ऊर्जा मंत्री बनने के मतलब जो खबरें आ रही है उसमें कितना तथ्य है, क्या बताओगे कि फिर से विदर्भ को ऊर्जा मंत्री पद मिलने वाला है?
देखो, मैं कल राहुल जी से मिला, हमारी नेता सोनिया जी से हम मिले और उनसे जो ऊर्जा मुझे प्राप्त हुई, जो मेरे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में और आम आदमी में जो ऊर्जा प्राप्त हुई, उस ऊर्जा की बात चल रही है। ये मंत्री पद और ये नाना के लिए कुर्सी महत्व की नहीं होती और नाना ने हमेशा अपने
बहुत बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत
अपने जो जो एक्शन नाना ने आज तक लिए वो सबको पता है। नाना की लड़ाई आम जनता की होती है, नाना की लड़ाई संविधान के लिए होती है, नाना की लड़ाई जनता के स्वाभिमान के लिए होती है, नाना की लड़ाई कुर्सी के लिए नहीं है।
धन्यवाद। तो ऊर्जा मंत्री के मुद्दे पर जो है बड़ा घुमा फिरा कर जो है प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले जी ने जवाब दिया है। तो ये तो रही इस बात, और नाना जो है आम आदमी के मुद्दे को लेकर लड़ते हैं, ऐसा भी उनका कहना है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.